हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि पशुओं में यदि गले में यदि गांठ हो जाती है या गर्दन के पास जो गांठ हो जाती है, जो बार बार गांठ पककर पकती है, यानी एक बार गांठ ए, कम हो गई और फिर दूसरी बार वो गांठ वापस आपको दिखने लग गई, तीसरी बार कम हो जाती है, इस तरह से ये बार बार जो आपके पशुओं की जो गांठें पकती हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, मैं आपको सिर्फ एक पाउडर बताऊंगा। उस पाउडर का प्रयोग करके आप अपने पशुओं में बनने वाली जो गांठें हैं उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं या जड़ से ही आप समाप्त कर सकते हैं। वीडियो को स्किप करके देखना, पूरा देखना। जो इस चैनल पर अभी नए आए या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको शॉर्ट में सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो पशुओं की गांठें बनती हैं, गांठें पक जाती हैं, गांठ पक जाती हैं तो उसमें कई बार क्या हो जाता है कि छेद हो जाता है, तो उससे जो पस है, जो पानी है, वह बाहर निकलता रहता है। तो आपको शुरुआती में क्या करना है, जो पस व पानी है उसको पूरी तरह से उसको बाहर निकाल देना है। यानी जो गांठ के अंदर पस व पानी या जो ब्लड है वह बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, उसे दबा करके अच्छी तरह से साफ कर लें। साफ करने के बाद में उसे आप जो पोटेशियम परमैंगनेट यानी जो लाल दवा आती है उसके पानी से घोल करके, यानी उसका पानी है उसी के पानी में डाल करके उससे अच्छी तरह से साफ़ कर सकते हैं। या आप पोविडीन आयोडीन आती है उससे भी आप उस पशुओं की जो गांठ है उसको आप अच्छी तरह से इंटरनल जो है गोज की सहायता से पूरे का पूरा जो गा, गांठ के अंदर जो बना हुआ है, पस है, पानी है, मवाद है, उसको बाहर निकालें और उसको पूरे का पूरा साफ कर लें। या नॉर्मल सेलाइन से भी आप साफ कर सकते हैं, किसी से भी आप साफ कर सकते हैं यदि आपके पास कोई भी जो सुविधा उपलब्ध होती है। जब उससे पस से यदि बाहर पूरा निकल जाता है तो उसको गांठ में क्या करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ आपको जो ये पोटेशियम परमैंगनेट आती है, जो ये लाल दवा आती है, इसका जो सूखा पाउडर आता है, लाल क्रिस्टलीय पाउडर आता है, इस पाउडर को क्या लेना है, किसी रुई या गोज पर आपको ये पाउडर ले लेना है। और ये पाउडर जो गांठ के अंदर जो बना हुआ है छेद, उस छेद के अंदर आपको ये पाउडर है जो पोटेशियम परमैंगनेट का, आपको उसमें भर देना है। बस वहाँ निकाल ली, आप पोटेशियम परमैंगनेट को उस छेद के अंदर आपको भर दें। ये क्या करता है कि पूरे के पूरे जो गांठ है अंदर से जो बनी हुई है, जो पस व मवाद बनती है, उसको पूरी तरह से अंदर से जला देगा। ये सूखा पाउडर क्या करता है कि पूरे का पूरा जो गांठ के अंदर बनने वाली जो कोई भी दिक्कतें हैं, गांठ में मवाद बनती है, ब्लड बन रहा है या और पस बार बार बनता है, तो उसको अंदर से पूरा जला देता है। फिर बाद में आपके पशु में बार बार गांठ देखने को नहीं मिलेगी। सबसे सस्ता इलाज है, आराम से कर सकते हैं। लेकिन किसी भी घाव में आपको सूखी जो क्रिस्टली पाउडर आता है पोटेशियम परमैंगनेट, उसको आपको प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसके साइड इफेक्ट भी बहुत देखने को मिलते हैं, वो आपको आने वाले समय में वीडियो मिल जाएगी। लेकिन आपको क्या करना है, सिर्फ ये पोटेशियम परमैंगनेट का आपको सूखा पाउडर आपको उस गांठ के अंदर भर देना है। इससे क्या होता है कि अंदर से आपके पशु की जो गांठ है वो जल जाएगी और रही बात जो गांठ है वो बार बार नहीं बनेगी। और कौन से ऐसे इंजेक्शन लगाने चाहिए, मेरे चैनल वेट पेट एंड कैटल उस पर एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं यदि आपको ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। लेकिन यदि पशु में बार बार गांठें पकती हैं तो आप इससे भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी है उनके साथ आप शेयर करें। इसी तरह से मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।